कंस्ट्रक्शन करने के लिए हमको चाहिए एक प्रोटेक्टर, एक स्केल, एक पैंसिल, एक रबर और एक कमपस अगर आपने ये सब चीज़े खटी कर लिए तो चलिए शुरू करते हैं कंस्ट्रक्शन करना इस वीडियो के अंदर हम पैरलल लाइन बनाना सीखेंगे तो पैरलल लाइन बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक लाइन ड्रॉ करने होगी तो यहल हमने एक लाइन ड्रॉ करिए किसी भी लेंद की लाइन होगी और इसको label कर देते हैं X और इसको Y से अब ये point है हमारा इस point से कोई भी एक line draw करते हैं ये हमने line draw कर दी और अब इस point से अब एक line हम draw करेंगे ओ point से जो कि parallel होगी इस line के कुछ इस तरह से हो जाएगी तो वो parallel होगी ये हम draw करेंगे तो एक compass लीजिए आप एक convenient radius open करें wipe इंडिल को रखें और आपको arc कुछ इस तरह से लगाना होगा अब इस निडिल को उठाइए और O point पे रखें और उतना ही radius रखते वे arc लगाएंगे similar arc लगाएंगे और अब इस arc की length को measure कीजिए कुछ इस तरह से measure करना है आपने ये देखिए ये हम इस arc की length को measure किया अब जो हमने नया arc बनाया है इस पर arc की length को ये intersect कर देंगे तो ये arc की length measure होगी अब इस intersecting point से O point को join करना है में ये point है हमारा intersecting ये O point join कर देते हैं आगे तक बढ़ा दिया तो ये हमारी line बन गई ये दुनों लाइने पहले लोगी ये दूने लाइने पहले लोगी ये दू तो label कर देते हैं M दे देते हैं इसको ये Y और ये हमारा N दे देते हैं इसको N तो M Y parallel होगी O N के तो ये parallel का तरीका है दिखाने का ये दूने line parallel है तरीके?